आज मैं आपके साथ अपने घर में बनने वाली चने की दाल की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और ट्रेडिशनल सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस सब्जी को जिस तरीके से मैं बनाती हूँ, एक बार इस तरीके से बना के देखिए, ये आपको बहुत ही पसंद आएगी। और जब भी कुछ आपको अच्छा खाने का मन होगा तो आप इसी सब्जी को बनाएंगे। इतनी फ्लेवरफुल बनती है कि पनीर की सब्जी को भी पीछे छोड़ देगी। तो हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। चलिए बनाते हैं शानदार ग्रेवी वाले चने की दाल की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और मज़ेदार सब्जी। तो इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले एक मसाला रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने आधा चम्मच सौंफ लिया है, एक चम्मच हम धनिया, आधा चम्मच लेंगे जीरा, आठ से दस काली मिर्च, पाँच से छः लहसुन और एक टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, दो हरी मिर्च लेंगे और थोड़ा सा मैंने इसमें हरा धनिया का डंठल लिया है। इन सारे मसालों को हमें थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेना है। वैसे तो ये मसाले थोड़े दरदरे ही होते हैं, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। आप चाहे तो इन मसालों को अगर आपके पास सिलबट्टा है उस पर भी पीस सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से पानी के साथ इन मसालों को पीस लिया है। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इस मिक्सी जार में मैंने लगभग एक चम्मच मसाला ऐसे ही छोड़ दिया है और इसमें इसी में हम चने की दाल को भी पीस लेंगे, जिससे उसमें भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक कप चने की दाल को चार से पाँच घंटे पहले भिगो दिया था। अच्छे से ये फूल गया है, धो के इसका जो पानी है मैंने छान के अलग कर दिया है। दाल को इसी मिक्सी जार में हम डाल देंगे और इसे दो चार चम्मच पानी के साथ इसे एकदम बारीक पीस लेना है। तो दाल को मैंने दो बैच में एक चौथाई कप पानी के साथ बढ़िया से पीस के रेडी कर लिया है। और अब हम एक ट्रे ले लेंगे, आप चाहे तो थाली भी ले सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल के अच्छे से फैला लेंगे। तो हाथों से या फिर ब्रश की मदद से तेल को हमें चारों तरफ अच्छे से फैला लेना है और इससे जो हम चने की दाल की कतली बनाएंगे वो आसानी से इससे निकल जाएगा। और अब हम गैस पे एक पैन रखेंगे, इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे पचफोरन। अगर आपके पास पचफोरन मसाला नहीं है तो आप इसमें सिर्फ जीरा या फिर आप मेथी भी डाल सकते हैं। इन मसालों को अच्छे से चलाते हुए हमें भून लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। इससे जो हम चने की दाल की कतली बनाएंगे उसमें काफ़ी अच्छा सा कलर आ जाता है। अब हम गैस का फ्लेम लो करके ही इसमें पिसी हुई दाल डालेंगे। दाल डालने के बाद लो फ्लेम में इसे लगातार चलाते रहना है जब तक कि दाल अच्छे से पक ना जाए। और इस तरीके से लो फ्लेम में पकाएंगे तो दाल में बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आ जाएगा। तो साथ में मैंने इसमें स्वाद के हिसाब से नमक और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। अब हम इसे लो फ्लेम में अच्छे से चलाते रहेंगे जब तक कि दाल अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए। तो इस तरीके से दाल में दाल अच्छे से काफ़ी अच्छे से पक जाती है। दाल में काफ़ी अच्छा सा सौंधा सा फ्लेवर भी आ जाता है।
और इसको आपको पकाने में चार से पाँच मिनट लग सकता है। जब तक कि दाल अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए और और पैन से अलग ना होने लगे, तब तक हमें इसी, इसे इसी तरीके से चलाते हुए पका लेना है। और जब दाल गर्मा गर्म हो, तभी इसे हम थाली में या जो भी ट्रे हमने ग्रीस करके रखा है, उसमें इसे डाल के अच्छे से सेट कर लेना है। और इसको अच्छे से सेट करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। इतने देर में हम सब्जी के लिए ग्रेवी बना लेंगे। तो अच्छे से जब दाल गर्मा गर्म हो, तभी हम इसे अच्छे से सेट कर लेंगे, ताकि जो कतलियाँ हैं वो एकदम परफेक्ट बने और आसानी से जब हम इसको काटें तो अच्छा सा इसमें लुक आए। अब गैस पे कोई भी कढ़ाई या फिर बड़ा सा पतीला रखेंगे। इसमें मैंने सरसों का तेल डाला है। इस सब्जी को मैंने सरसों के तेल में बनाया है, आप किसी और तेल में भी इसे बना सकते हैं। इसमें डाल देंगे एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन हरी इलायची और एक चम्मच जीरा। इन सारे मसालों को अच्छे से चलाते हुए हमें भून लेना है। जब ये मसाले अच्छे से भुन जाए तो इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट के। प्याज को अच्छे से चलाते हुए एकदम जैसे लाल ना हो जाए तब तक हम इसे चलाते हुए भून लेंगे। तो प्याज जब तक भून रहा है तब तक एक मसाला रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप ताज़ा फ्रेश दही लिया है और एक चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर डाला है, एक चौथाई टीस्पून हम इसमें हींग डाल देंगे। इन मसालों को अच्छे से हमें दही के साथ मिला लेना है। इस मसाले के साथ सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो अच्छे से फेंट के इसका हमें एक पेस्ट जैसा रेडी कर लेना है और इसे अभी हम एक तरफ रखेंगे। प्याज को मैंने बीच-बीच में चलाते रहा है और प्याज काफ़ी अच्छे से भून गया है, इसमें काफ़ी अच्छा कलर भी आ गया है। तो तब हम इसमें मसालों का पेस्ट डाल देंगे और इन मसालों को प्याज के साथ चलाते हुए एक से दो मिनट तक हमें भूनना है, जब तक कि मसालों से तेल ना अलग होने लगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दही का पेस्ट और दही का पेस्ट डालने के बाद फिर से मसालों को हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। इस सब्जी में जितने अच्छे से आप मसालों को भूनेंगे उतना ही अच्छा सा कलर और उतना ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो टमाटर को मैंने पीस के लिया है। टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से हमें चलाते हुए भूनना है। टमाटर अच्छे से पके होने चाहिए। अच्छे लाल टमाटर मैंने इसमें पीस के डाले हैं। टमाटरों को अच्छे से मिलाने के बाद दो से तीन मिनट तक इसे ढक के हमें पकाना है ताकि टमाटर अच्छे से कुक हो जाए। और आप देख सकते हैं दो तीन मिनट में सब्जी में कितना अच्छा कलर आ गया है ग्रेवी में। और इस समय हमें फिर से एक बार चलाते हुए इसे एक से दो मिनट तक भून लेना है ताकि जो भी इसमें पानी है वो अच्छे से सूख जाए। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और मैंने अभी तक इसमें नमक नहीं डाला है तो स्वाद के हिसाब से हम इसमें नमक डालेंगे। इसमें मैंने लगभग डेढ़ टीस्पून नमक डाला है। साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देंगे, जिससे सब्जी में और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसके बाद इसे अच्छे से चलाते हुए मिला लेना है।
अब हम इसमें ग्रेवी के हिसाब से पानी डालेंगे। तो पानी हमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। ये सब्ज़ी थोड़ी ठंडी होती है तो गाढ़ी होती है। तो यहाँ पे मैंने ढाई कप पानी डाला है। ढक के इसे दो से तीन मिनट के लिए जब तक कि ग्रेवी में उबाल ना आने लगे तब तक हम इसे पकाएंगे। चने की दाल अच्छे से सेट हो गई है। इसे हम अपनी पसंद के हिसाब से काट सकते हैं। मैंने जैसे हम सब्जी बनाते हैं पनीर की ना, उसमें जैसे हम पनीर काटते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसे शेप देते हुए काटा है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार देखिए चने दाल की कतली बन के रेडी हो गई है। और इसको आप इस तरीके से काटने के बाद चाहे तो आप इसको सीधे ग्रेवी में डाल सकते हैं या फिर थोड़े से तेल के साथ इसे फ्राई करके डाल सकते हैं, जिससे सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो इसे हम थोड़े से तेल के साथ फ्राई कर लेंगे। और ये जो कतली है इसे मैं थोड़ा ज़्यादा ही बनाती हूँ क्योंकि आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो यहाँ पे पैन में मैंने एक चम्मच तेल को चारों तरफ अच्छे से फैला लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो ये जो चने की दाल की हमने कतली रेडी की थी इसके अंदर डाल के और इसे बस एक दो बार चलाते हुए हमें थोड़ा सा भून लेना है। बहुत ज़्यादा इसको क्रिस्पी या लाल करने की ज़रूरत नहीं है, बस दो से तीन मिनट लगेगा और अच्छे से ये भून जाते हैं। इसमें थोड़ा सा हम हरा धनिया भी डाल देंगे, इसे सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो हरा धनिया डाल के मिला लेंगे और ग्रेवी को पकते हुए टोटल तीन मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि ग्रेवी में कितना अच्छा कलर आ गया है। तो इस समय हम एक बार इसको अच्छे से चला लेंगे और इसे हमें इसी तरीके से रहना रखना है। थोड़ा सा अभी ग्रेवी को हमें पतला ही रखना है। इसमें हम फ्राई किए हुए चने की दाल की कतली डालेंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला के लो मीडियम फ्लेम में इसे दो से तीन मिनट तक के लिए पकाएंगे। तो कढ़ाई को मैंने ढक के तीन मिनट के लिए इसे पका लिया है। अब ये सब्जी थोड़ी गाढ़ी हो गई है और हमारी जो सब्जी है बहुत ही शानदार बन के तैयार हुई है। इस समय हमें गैस को बंद कर देना है और इस सब्जी को हम तुरंत नहीं परोसेंगे, इसे बस आठ से दस मिनट के लिए हमें छोड़ देना है। दस मिनट में ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है और चने की दाल की जो कतली है इसमें भी ग्रेवी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इस तरीके से ये बहुत ही ज़्यादा शानदार और बहुत ही अमेजिंग सब्जी बन के तैयार हुआ है। मैं आपके लिए इसे एक थाली में निकाल के दिखाती हूँ कि ये सब्जी कितनी शानदार बनी है। तो आप इस तरीके से इस सब्जी को बना के तैयार कर सकते हैं। आप इसे रोटी के साथ, पराठा के साथ और चावल के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आप भी इस तरीके से चने की दाल की सब्जी ज़रूर बना के ट्राई करें, ये आपके घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप इसे कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और दोस्तों में इसे शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ऐसी एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते।